hello friends welcome to swing trade अभि हम लोग जाएंगे जिरो कैड का काम लोग कैसे इंस्टाल करके कैसे इसको यूज कर सकते हैं इसके बारे में अभी playstore में जाएंगे placing जाने के बाद में यहां पे top में लिखेंगे जिरो धा तो उसके बाद में search करेंगे search करने के बाद में औपे option में आकर यहां पर open कर रहा हूं and user id यहां पर डाल देंगे password डाल देंगे, user ID password डालने के बाद other में next screen में जाएंगे जो कि pin मांगेगा हमें कि दfit next screen पर आ गया, next screen इसके बाद में यहां पर हम लोग अभी पिन एंटर करेंगे…. मैं दिखिए, पीन एं туда करने के बाद में हम लोग के पास इससे वाच लिस्त आ गया, यहां पर वाच लिस्ट नॉमयरण इत्वर वाच लिस्ट नॉमबर टू फर फर फाइव, पांछ लिस्ट इसमें होता है तो इसको कैसे set करना होता है मैं पेले पूरा स्टार्टिंग में से बता देता हूं तो यहां पे watchlist 5 watchlist है जो जो stock हमें watch करना पड़ता है वो stock को यहां पे हम लोग entry करेंगे यहां पे मैं एक stock को purchase करने वाला हूँ इसलिए वो stock को हम लोग अभी देखेंगे suppose HDFC bank में को अभी करने वाले हैं तो इसलिए यहांपे हgiai F.S.Bank को सिलेग किया है कि तो यहांपे सिलॉस करने के बाद में यहांपे जो प्लसЕ प्लस को क्लिक करेंगे उसके बाद में फिर ब्याइक आजाएंगे यहां पपर एपना श्रीश में पर अगया है यहांपे इस डियर सी ब्यांक उसके बाद में हम लोग यहां पर उसके उपर क्लिक करेंगे उसके उपर बाई क्लिक करेंगे बाई क्लिक करने के बाद में तो हम लोग को अभी यह क्वांटिटी से लेक करना है कितना क्वांटिटी से लेक करना यहां पर क्वांटिटी से लेक कर सकते है हैं i1 & 2 है वह उसलर्ड कर सकते हैं BACE से खरीदना है यहां पर click करेंगे ने से बाम करेंगे क्योंकि liquidity ज्यादा होता है एक ने सिए में निशनल अडि़क्षम में तो यहां पर एक तो यहां पर select करने के बाद में तो हम लोग यहां पर बाकी सारा option देख लिजिए हम रिमिट प्रेस लगाया regular order है तो यहां पर swift to buy किया तो हमारा stock अभी buy हो चुका है तो हमारा position पर यह आ चुका है ठीक है दोस्तों अभी यह जो stock है हमारा position में आ चुका है तो यह stock अभी calculate पहे एक दिन के बाद में हमारा holding में आ जाएगा यहां पर T1 दिखाएगा उसके बाद में T2 दिखाएगा उसके बाद में हमारा DMAT account में वह आ जाएगा तो इसके बाद में अगर हम लोग देखेंगे यहां पर हमारा Fond कितना है तो यहां पर order जो हम लोग लगाते हैं order अगर pending रहता है यहां पर 100 होता है order एक जुक्लोट होने के बाद में यहां पर 100 होता है इसमें और एक process है वह भी में बाद में बताऊंगा अभी account का कितना balance है यह हम देख सकते हैं जैसे कि अभी कितना आपने deposit किया अभी सुभे मेरे एक friend ने 10,000 रुपे उनके account में deposit किया है यहां पर 100 होता है उसके बाद में हमने अभी stock purchase किया तो 1450 का stock था पर्चेस होने के बाद में अभी balance amount यहां पर दिखाता है ठीक है दोस्तों ओके thank you for watching this video